नानाखेड़ा स्थित सांची पॉइंट पर एक ऑटो चालक को कुछ लोगों ने बेरहमी से पीट कर मौत के घाट उतार दिया। मरने से पहले मृतक ने बेटी को फोन कर मौके पर बुलाया था। जब बेटी मौके पर पहुँची तो पिता घायल पड़े थे। वह लोगों से मदद मांग कर पिता को जिला अस्पताल लेकर पहुँची, जहाँ इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। नानाखेड़ा पुलिस ने रविवार को पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सौंप दिया है।
दरअसल घटना शनिवार दोपहर एक बज के तीस मिनट की है। पांड्याखेड़े निवासी राकेश पिता चिंतामणि यादव उम्र 40 साल ऑटो चालक है। वह नानाखेड़ा स्थित सांची पॉइंट पर दोपहर में कुछ लोगों के साथ शराब पी रहा था। इसी बीच किसी से कहा सुनी हो गई, जिसके बाद उसे कुछ लोगों ने जमकर पीटा। इस बीच राकेश यादव ने बेटी श्रुति को फोन कर कहा कि कुछ लोग मुझे मार रहे हैं, जल्दी आ जाओ नहीं तो मुझे मार डालेंगे। जब बेटी पहुँची तो वह बेसुध पड़ा था। इसके बाद वह मदद लेकर पिता को जिला अस्पताल ले गई, जहाँ इलाज के दौरान शाम को उसकी मौत हो गई। मृतक की बेटी और साले ने सांची पॉइंट के संचालक पवन, उसका भाई सागर और चाचा पर मारपीट करने का आरोप लगाया है। क्या कुछ कहा, आइए उन्हीं से जानते हैं।
करीब डेढ़ बजे मेरे पापा का फ़ोन आया था कि मुझे नाना खेड़ा जल्दी से मम्मी को नाना खेड़ा लेके आ जाओ, मुझे मार रहे हैं यहाँ पे। सांची पार्लर पे पवन और उनका भाई सागर और उनका चाचा और उनका कोई चाचा है वो, उन तीनों ने मिलके मेरे पापा को मार रहे थे। पापा ने ऐसा बताया था और जब मैं पापा के पास पहुँच और पापा ने यूँ भी बोला था कि अगर तू अभी जल्दी नहीं आई ना तो वो मुझे मार डालेंगे और जब तक मैं पापा के पास पहुँची तो मेरे पापा बेसुध हालत में पड़े थे। फिर मैंने वहाँ पे दीपू चार्ज वहाँ के लोगों ने देख रहे थे खड़े खड़े कि वो कुछ पी रहे हैं, जो चाहे जो भी हुआ हो या उनको पिलाया गया, लेकिन कोई भी वहाँ पे जब तक मैं पहुँची नहीं ना, जब तक किसी ने भी उनको ना उठाया ना अस्पताल लेकर गए। जब मैं वहाँ पे गई तो उन जब मैंने उनके हाथ पे जोड़े तो दीपू ना, नाम का एक मतलब वहाँ पे ऑटो चलाते, उन्होंने उनको उठवाया, उनके हाथ पे जोड़े, जब उन्होंने उठाया और उन्होंने सिविल में भर्ती कराया।
बहरहाल पुलिस ने रविवार को पोस्टमार्टम कराकर शव परिजनों को सौंप दिया है। घर वालों के बयान के आधार पर पुलिस मामले की जांच कर रही है।
कल ढाई बजे मेरे पास मेरी भांजी का फ़ोन आया कि मामा यहाँ पापा पापा को यहाँ पे नाना खेड़ा पे कुछ लोग मार रहे हैं। तो मैं मेरे घर से रवाना हुआ, इतने में उनका फ़ोन आ गया कि हम अस्पताल ही लेके आ रहे हैं। तो अस्पताल लेके आए तो वो भयंकर उल्टियाँ कर रहे थे। फिर मैंने पूछा क्या हुआ, तो बोले पापा मा, पापा मामा को वहाँ पे मारा किसी ने और ये इनने इनको कुछ पिला दिया है, तो इसको इनको लेके हम अस्पताल आए। हमने यहाँ के देखा तो उनकी हालत बहुत सीरियस थी। हमने डॉक्टरों को बुलाया, चेकअप कराया और शाम को पौने छः छः बजे उनकी उनकी मृत्यु हो गई। ये सांची पॉइंट है, कोई पेट नाना खेड़ा पे पेट्रोल पंप है, पेट्रोल पंप के पास में कोने में स्मार्ट सांची पार्लर है, उसका कोई संचालक पवन करके है, पवन और सागर करके, उन लोगों ने मारा, ये मेरी भांजी ने बताया हमें। कोई विवाद विवाद कुछ भी नहीं, वहीं वहीं बैठ के ये पीरा खा रहे थे सभी और इसी बीच में कोई विवाद हुआ और इन सबने इसको इनको मारना शुरू कर दिया। इसके बाद मेरी भांजी ने खबर करी, मैं अस्पताल पहुँचा।